दोस्तों, अगर आप रोजाना 5 मिनट पुशअप करते हैं तो आपके शरीर में क्या बदलाव आएगा? पुशअप करने के फ़ायदे क्या है? एक दिन में कितनी पुशअप करनी चाहिए? पुशअप हमारे शरीर की मजबूती के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। चाहे जी जाने वाले लोग हो या अखाड़े में पहलवानी करने वाले लोग, हर कोई पुशअप करना पसंद करते हैं। पुशअप को आप घर या कहीं भी कर सकते हैं। ये जितनी प्रभावशाली एक्सरसाइज है उतनी ही इसे करना भी आसान है। पुशअप आपकी अपर बॉडी को मजबूत बनाने में मदद करता है। इससे छाती, कंधे, हाथ ताकतवर बनते हैं और मांसल उभरने लगती है। पुशअप को अगर सही तरीके से किया जाए तो ये अपर बॉडी के साथ पेट के मांसपेशियां के लिए भी बेहद फायदेमंद है। इससे शरीर की टेक्सचर बेहतर होगी। पुशअप को आप कार्डियो एक्सरसाइज के तौर पर भी देख सकते हैं। इससे पूरे बॉडी में ऑक्सीजन और ब्लड का संचार अच्छे से होने के कारण शरीर तंदुरुस्त होगा। शरीर के हर एक कोशिकाओं को अच्छे से पोषण मिलेगी। हार्ट और लंग्स को भी अच्छे से काम करने में मदद मिलती है। आपको हार्ट से जुड़ी बीमारी होने का खतरा भी टल सकता है। पुशअप एक शारीरिक वजन उठाने वाली एक्सरसाइज जैसा है, इसीलिए मासल के साथ साथ हड्डी को भी मजबूत बनाता है। हड्डी से जुड़ी कई बीमारी, आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस, ऑस्टियोपोरोसिस और गठिया होने का खतरा भी टलता है। पुशअप करने से झुकी हुई कंधे या रीढ़ की हड्डी को सीधा होने में मदद मिलता है, जिससे आपके बॉडी पोस्चर में सुधार आता है। अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हैं तो रोज़ाना 5 मिनट पुशअप करें। इससे कैलोरी बर्न होने के साथ साथ आपके शरीर के मेटाबॉलिक रेट भी बढ़ती है, जिससे आपका वजन तेज़ी से घटेगी। आजकल के सीडेंटरी लाइफस्टाइल में, यानी जो लोग बैठ के काम करते हैं, उनमें कमर दर्द की समस्या 70 से 80% बढ़ा है। पुशअप करके आप अपने कमर दर्द की समस्या को रोक सकते हैं। पुशअप के फायदे पुरुषों के लिए सबसे ज़्यादा है, क्योंकि इसमें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का स्तर बढ़ता है। ये पुरुषों के लिए किसी वरदान से कम नहीं। पुशअप आपके कई तरह की सेक्सुअल बीमारी, erectile dysfunction, premature ejaculation, low sperm count को भी ठीक करता है। पुशअप हमारे मासल को टोन करने के साथ ही स्ट्रेंथ को भी बढ़ाता है। पुशअप करने से आपके लोअर बैक स्ट्रांग बनेंगे। किसी भारी सामान को उठाते वक्त आपको चोट लगने की खतरा भी कम होगी। रोज़ाना पुशअप करने से हमारे कार्य क्षमता बढ़ता है। पुशअप करने के दौरान बॉडी के लगभग सभी अंगों का एक्सरसाइज हो जाता है। आपको एनर्जेटिक महसूस होगी, आप दिन भर अच्छे से काम कर पाएंगे। अगर आप मोटापा का शिकार हैं या तो किसी तरह का लाइफस्टाइल बीमारी से बचना चाहते हैं, जैसे कि डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, तो रोज़ाना आप पुशअप जरूर करें। पुशअप हमारे मानसिक हालात को भी बेहतर बनाता है। पुशअप करने के बाद हमारे दिमाग में happy hormone, endorphin, dopamine, oxytocin release होती है, जिससे तनाव कम होने के साथ साथ तनाव से जुड़ी कई बीमारी, एंग्जाइटी, डिप्रेशन होने का खतरा भी टलता है। पुशअप करने से हमारे त्वचा में निखारपन आती है, बाल मजबूत होता है। लेकिन एक दिन में कितनी पुशअप करें? अगर आप बिगिनर हो तो 10 से 12 से ही शुरू करें और करते वक्त सही तरीका अपनाएं। अगर आप गलत तरीके से करते हो तो आपको चोट भी लग सकती है। बाद में इसे बढ़ाकर आप 25 से 30 बार करें।
उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया। ऐसे वीडियो और भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज के लिए यहीं तक, धन्यवाद।